दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे Uttar Pradesh aided junior high school प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए विज्ञान का प्रैक्टिस सेट संख्या पाँच, जिसमें हम विज्ञान से संबंधित कुल पचास महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये वीडियो जूनियर हाई स्कूल अध्यापक भर्ती परीक्षा के विज्ञान खंड के साथ साथ सामाजिक अध्ययन और सामान्य ज्ञान के लिए भी बहुत ही उपयोगी है, तो आप इसको तैयार कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का practice set. Junior high school प्रधानाध्यापक और अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए विज्ञान का प्रैक्टिस सेट संख्या पाँच। दोस्तों आज के प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है, देखिए बहुत ही आसान सा प्रश्न है, कोशिका का नियंत्रण केंद्र किसे कहा जाता है? तो सही उत्तर है दोस्तों कोशिका का नियंत्रण केंद्र न्यूक्लियस, या हिंदी में इसको केंद्रक कहा जाता है, नाभिक कहा जाता है, इसको कहा जाता है। तो कोशिका का नियंत्रण केंद्र नाभिक होता है, जो कोशिका की क्रियाओं का निर्देशन करता है और नाभिकीय झिल्ली नाभिक को घेरे रखती है और कोशिका द्रव्य जो होता है इससे अलग करती है। नाभिक में दो मुख्य ढांचे विद्यमान रहते हैं, जैसे क्रोमोसोम और नाभिकीय न्यूक्लियोली। तो सही उत्तर है कोशिका का नियंत्रण केंद्र नाभिक यानी न्यूक्लियस होता है। अगला प्रश्न है, सबसे आसान प्रश्न है, क्लोरोफिल किस रंग का वर्णक होता है? तो सही उत्तर है क्लोरोफिल दोस्तों ये हरे रंग का होता है। क्लोरोफिल इसका नाम ही है पर्णहरित, ये हरे रंग का एक प्रोटीन युक्त जटिल रासायनिक यौगिक होता है और क्लोरोफिल प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है दोस्तों, क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है? बहुत ही आसान सा है और कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, तो आपको बताना है क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है। अगला प्रश्न है, वह ताप जिस पर लौह चुंबकत्व समाप्त हो जाता है और पदार्थ अनुचुंबकीय हो जाता है, वो तापमान क्या है? तो सही उत्तर है वो तापमान है दोस्तों क्यूरी तापमान। देखिए क्यूरी ताप या क्यूरी पॉइंट वह ताप है जिस पर पदार्थों के लौह चुंबकत्व का गुण समाप्त हो जाता है और वह अनुचुंबकीय हो जाता है। अगला प्रश्न है, बॉक्साइट अयस्क जिसमें सिलिकॉन डाइऑक्साइड अशुद्धता के रूप में अधिक हो, उसकी शोधन प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो दोस्तों बॉक्साइट अयस्क से एल्यूमिनियम निकाला जाता है, लेकिन इसमें जब सिलिकॉन डाइऑक्साइड की अशुद्धियाँ अधिक मात्रा में होती हैं तब उसके शोधन के लिए सर्पेक प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा बॉक्साइट अयस्क में जब सिलिकॉन डाइऑक्साइड की अशुद्धता बहुत अधिक हो तो उसकी शोधन प्रक्रिया सर्पेक प्रक्रिया कही जाती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, स्याही का दाग मिटाने के लिए कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? तो उत्तर है ऑक्जैलिक एसिड। स्याही का दाग मिटाने के लिए ऑक्जैलिक एसिड का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। तो सही उत्तर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न है, यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है यूकैरियोटिक सेल में दोस्तों प्लाज्मा झिल्ली फोल फोल्फोलिपोप्रोटीन, देखिए फास्फोलिपोप्रोटीन की बनी होती है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली फास्फोलिपोप्रोटीन की बनी होती है। इसका निर्माण तीन परतों से मिलकर होता है। इसमें बाहरी और भीतरी परतें प्रोटीन तथा मध्य वाली परत का निर्माण लिपिड या वसा से होता है। अगला प्रश्न देखिए, चालनी पट्टिका किसका एक भाग होता है? तो सही उत्तर है चालनी पट्टिका पोषवाह या फ्लोएम का भाग होता है। दोस्तों जाइलम जो होता है पौधों में जल का संवहन करता है, इसी तरह फ्लोएम जो है भोजन का। तो दोस्तों जाइलम की तरह फ्लोएम भी पौधों में पाया जाने वाला एक संवहन ऊतक है। ये संवहन बंडल के अंतर्गत पाया जाता है और इसका निर्माण चार प्रकार की कोशिकाओं चालनी, सहकोशिका, फ्लोएम और फ्लोएम तंतु से होता है। अगला प्रश्न है, आलू में जो अच्छियाँ होती हैं यानी आइज होती हैं वो किसमें मदद करती हैं? तो सही उत्तर है आलू की जो अक्षियाँ होती हैं यानी आँख होते हैं ये कायिक जनन में मदद करते हैं। तो सही उत्तर है कायिक जनन में आलू की अच्छियाँ मददगार होती हैं। अगला प्रश्न है, बहुअंडपी या मल्टीकार्पेलरी वियुक्तांडपी या एपोकार्पेस जायंगीता से किस किस्म का फल प्रदान होता है या प्राप्त होता है? तो सही उत्तर है दोस्तों गुच्छेदार फल एक ही फूल के कई अंडाशय के साथ शामिल होने से बनता है, जैसे स्ट्रॉबेरी, ब्लैकबेरी आदि। तो सही उत्तर है आपका गुच्छेदार। देखिए बहुअंडपी, वियुक्तांडपी और जायांगीयता ये गुच्छेदार फल के किस्म से प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अतिवर्धन का अर्थ क्या होता है? आपको बताना है अतिवर्धन का अर्थ क्या है। दोस्तों किसी ऊतक या किसी अंग में सामान्य कोशिकाओं की संख्या में अपसामान्य वृद्धि को जो है दोस्तों अतिवर्धन कहा जाता है। तो सही उत्तर है कोशिकाओं की संख्या में अपसामान्य वृद्धि को अतिवर्धन कहते हैं। अगला प्रश्न है, शरीर के किस अंग में विटामिन ए की अधिकता जो होती है वो एकत्र होती है? तो उत्तर है कि विटामिन ए की अधिकता दोस्तों ये यकृत में एकत्र होती है। आप जानते हैं कि विटामिन ए केवल वसा में ही घुल सकने में सक्षम है, इसलिए यह यकृत में अधिक मात्रा में संचित हो जाता है, क्योंकि यकृत में विभिन्न प्रकार के प्रक्रमों के फलस्वरूप वसा का संचय होता रहता है और यकृत शरीर की ऊर्जा आवश्यकता के लिए लंबे समय तक वसा को संचित रखता है।
अगला प्रश्न है, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा होती है? तो वायु में सामान्यतः दशमलव शून्य तीन छः प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा दशमलव शून्य तीन प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड वायु में होता है। आप जानते हैं वायुमंडल का बड़ा भाग नाइट्रोजन युक्त है, जिसकी मात्रा वायुमंडल में अठहत्तर दशमलव शून्य आठ प्रतिशत है और जीवन के लिए उपयोगी ऑक्सीजन की मात्रा वायुमंडल में बीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पानी से भरे गिलास में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, यदि सारी बर्फ पिघल जाए तो जल का तल कैसा रहेगा? तो सही उत्तर है दोस्तों, जब पानी से भरे गिलास में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा हो, सारी बर्फ पिघल जाने पर भी जल का तल अपरिवर्तित रहेगा। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन उभयधर्मी ऑक्साइड है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, उभयधर्मी ऑक्साइड जो है ये है S N O two. S N O two जो है ये आपका उभयधर्मी ऑक्साइड है। ये अम्ल और क्षार दोनों से क्रिया करके लवण बनाते हैं, यानी ये अम्लीय और क्षारीय दोनों प्रकार के ऑक्साइडों की भांति व्यवहार करते हैं। अगला प्रश्न है, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? तो आप जानते हैं, आसान सा प्रश्न है, चींटी के डंक में फार्मिक एसिड होता है दोस्तों। फार्मिक एसिड चींटी, चींटी के डंक में होता है, इसीलिए ये है जलन होता है जब चींटी काटती है तो। अगला प्रश्न है, शैवाल और कवक के परस्पर सहयोग से बनने वाले सहजीवी पौधे को क्या कहते हैं, आपको बताना है। तो दोस्तों शैवाल यानी एल्गी और कवक यानी फंजाई के सहयोग से बनने वाले पौधे को लाइकेन कहते हैं। लाइकेन, लाइकेन शब्द एक जगह और आता है दोस्तों, वायु प्रदूषण के सूचकांक के रूप में लाइकेन का नाम आता है। तो आप बताइएगा कि लाइकेन जो है वायु प्रदूषण का सूचकांक का कार्य किस प्रकार से करता है। अगला प्रश्न है, फाइकस में परागण कैसे होता है? दोस्तों फाइकस यानी बरगद के पुष्प में परागण की क्रिया कीटों के द्वारा होती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। फाइकस में परागण जो है ये कीटों के द्वारा होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या 18 है कि आर्द्रता को मानांकित करने के उपकरण कौन सा है, यानी आर्द्रता को किस उपकरण से मापा जाता है? सही उत्तर है हाइग्रोमीटर। हाइड्रोमीटर नहीं बल्कि ये है हाइड्रोमीटर, जिससे आर्द्रता का मापन किया जाता है। अगला प्रश्न है, दो समान द्रव्यमान की वस्तुओं की गतिज ऊर्जाओं का अनुपात चार और नौ का है, तो उनके वेगों का अनुपात कितना होगा? तो आप जानते हैं के इज इक्वल टू यानी गतिज ऊर्जा बराबर एक बटे दो यम वी स्क्वायर. तो जब आप इसको करेंगे तो कड़ी में चार और नौ चला जाएगा, दो और तीन हो जाएगा उनके वेगों का जो है मान। तो दो समान द्रव्यमान की वस्तुओं की गतिज ऊर्जाओं का अनुपात अगर चार नौ है तो उनके वेगों का अनुपात दो और तीन हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, एक व्यक्ति कार में जो विराम में बैठा है, सड़क के कार के चार पहियों में से प्रत्येक पर प्रतिक्रिया आर है। जब कार सीधी समतल सड़क पर चलेगी तो अग्र पहियों में प्रत्येक पर प्रतिक्रिया में क्या परिवर्तन आएगा आपको बताना है। तो सही उत्तर है यह आर से कम होगा। देखिए, किसी वस्तु में गतिक घर्षण जो होती है वो अवलंब प्रतिक्रिया के समानुपाती और स्थैतिक घर्षण यानी स्टैटिक फ्रिक्शन से कम होता है। तो सही उत्तर है ये आर से कम होगा। अगला प्रश्न है, बीमारी फैलाने वाले एजेंट को क्या कहते हैं? ऑप्शन है आपके दोस्तों सिक्रेटिन, प्रोलैक्टिन, एमाइलेस या पैथोजन। तो सही उत्तर है पैथोजन। बीमारी फैलाने वाले एजेंट को पैथोजन कहते हैं। एमाइलेज एक एंजाइम है जबकि सिक्रेटिन और प्रोलैक्टिन हार्मोन होते हैं। तो सही उत्तर है बीमारी फैलाने वाले एजेंट को पैथोजन कहा जाता है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी क्या होता है? ऑप्शन है आपके प्राथमिक उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और अपघटक। तो सही उत्तर है खाद्य श्रृंखला में जो शाकाहारी होता है ये प्राथमिक उपभोक्ता होता है। प्राथमिक उत्पादक हरे पेड़ पौधे होते हैं और प्राथमिक उपभोक्ता जो है वो शाकाहारी होता है, जो कि इन वनस्पतियों पर आश्रित होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एसआई यूनिटों में से कौन सी सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, कार्य का जूल हो जाएगा सही सुमेलित है, बल का न्यूटन हो जाएगा ये भी सही सुमेलित है, द्रव्यमान का किलोग्राम सही सुमेलित है, दाब का डाइन ये आपका सही सुमेलित नहीं है क्योंकि दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है और सीजीएस प्रणाली में दाब का मात्रक डाइन होता है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, दाब का जो एसआई मात्रक होगा पास्कल होगा, न कि डाइन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है आपको बताना है। नीला प्रकाश, हरा प्रकाश, लाल प्रकाश या पीला प्रकाश। तो सही उत्तर है नीला प्रकाश। दोस्तों नीला प्रकाश देखिए, किसी तरंग की ऊर्जा उसके तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होती है। दृश्य प्रकाश किरणों में बैगनी, उसके बाद जामुनी और नीले रंग का तरंग दैर्ध्य न्यूनतम और लाल रंग का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है, इसलिए नीले रंग की ऊर्जा उच्चतम और लाल रंग की ऊर्जा न्यूनतम होगी। अगला प्रश्न है, एक राडार जो शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है वो किसका प्रयोग करता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, एक राडार जो शत्रु वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है वो रेडियो तरंगों का जो है प्रयोग करता है। तो रेडियो तरंगों का प्रयोग राडार में किया जाता है और इसके द्वारा राडार के द्वारा दोस्तों विद्युत चुंबकीय तरंगों, विशेषकर रेडियो तरंगों की सहायता से स्थिर और गतिमान दोनों प्रकार की वस्तुओं की रेंज, ऊंचाई, दिशा और गति का पता लगाया जाता है।
अगला प्रश्न है, प्रदूषकों के रूप में फिनोलिक्स को गंदे पानी से किसका प्रयोग करके निकाला जाता है? तो सही है आयन विनिमय रेजिन तकनीक। देखिए, आयन विनिमय रेजिन तकनीक द्वारा प्रदूषकों के रूप में फिनोलिक्स को गंदे पानी से प्रयोग करके निकाला जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वायु में हाइड्रोजन जब जलने लगती है तो क्या पैदा करती है? तो दोस्तों वायु में जब हाइड्रोजन जलती है तो जल पैदा करती है। आप जानते हैं two H two plus O two, two H two O यानी जल का निर्माण होता है वायु में हाइड्रोजन के जलने से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण फैलाता है? तो आप जानते हैं हाइड्रोजन। दोस्तों हाइड्रोजन जो ईंधन है ये बहुत ही महत्वपूर्ण ईंधन है, ये सबसे कम पर्यावरण प्रदूषण फैलाता है और बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। ये जो है इसका उपयोग विद्युत बैटरी द्वारा चालित वाहनों और विद्युत उपकरणों में भी किया जाता है। अगला प्रश्न है, पाश्चुरीकरण एक प्रक्रिया है जिसमें दूध को गर्म किया जाता है कितना? तो दोस्तों पाश्चुरीकरण या पाश्चुराइजेशन वह प्रक्रिया है जिसमें दूध को तिरसठ डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट तक गर्म किया जाता है। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, तिरसठ डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट तक गर्म किया जाता है और फिर शीघ्रता से ठंडा किया जाता है, जिससे लैक्टिक अम्ल जीवाणुओं की संख्या कम हो जाती है और रोगजनक विषाणुओं की मृत्यु हो जाती है। अगला प्रश्न है, दहन किस प्रकार की प्रक्रिया है? जैविक, भौतिक, रासायनिक या भौतिक और रासायनिक प्रक्रिया? तो सही उत्तर है दहन जो है एक रासायनिक प्रक्रिया होती है दोस्तों। इसमें ईंधन और ऑक्सीजन के मध्य होता है और इस प्रक्रिया में प्रकाश ऊर्जा और ताप ऊर्जा उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न है, प्रकाश के किस रंग के लिए किसी लेंस की फोकस दूरी अधिकतम होती है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों लाल रंग के लिए। देखिए लाल रंग के प्रकाश के लिए लेंस की फोकस दूरी अधिकतम होती है, ये याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, किसी तल के 10 वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल पर 100 न्यूटन का लंबवत बल लगता है तो तल पर दाब कितना होगा? आप जानते हैं दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल। तो दोस्तों ये हो जाएगा one into ten to the power five newton metre square. तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। जब दाब के सूत्र से आप बल बटे क्षेत्रफल का जब आप हल करेंगे तो सही उत्तर one into ten to the power five newton प्रति मीटर स्क्वायर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अधातुओं में से कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है, आपको बताना है। ऑप्शन है सल्फर, सेलेनियम, ब्रोमीन या फास्फोरस। तो सही उत्तर है सेलेनियम। दोस्तों सेलेनियम विद्युत चालन जो है, विद्युत का चालन धात्विक गुण है। किसी वर्ग में नीचे की ओर जाने पर धात्विक प्रकृति बढ़ती है, किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण घटता है, इसलिए वैद्युत चालक सर्वाधिक सेलेनियम है। सेलेनियम अधातु है। भूरा सेलेनियम एक अर्धचालक होता है। ये अंधेरे की अपेक्षा प्रकाश में विद्युत का अच्छे प्रकार से चालन करता है।
अगला प्रश्न है, निम्न तत्वों में किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन या तांबा? तो सही उत्तर है हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है और साधारण हाइड्रोजन यानी जो साधारण हाइड्रोजन समस्थानिक प्रोटियम में कोई न्यूट्रॉन नहीं होता है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, एक तत्व यक्स के बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन हैं, हाइड्रोजन के साथ इसके यौगिक का कौन सा सूत्र होगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों X H four. X H four जो है ये हाई एक्स का हाइड्रोजन के साथ जो यौगिक बनेगा उसका सूत्र हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एंटासिड क्या होते हैं? आपको बताना है एंटासिड दोस्तों ये क्या होते हैं, भस्म, अम्ल, लवण या बफर। तो सही उत्तर है एंटासिड जो हैं ये भस्म होते हैं। तो सही उत्तर एंटासिड बेस होते हैं। ए ये जो है aluminium hydroxide, magnesium hydroxide, magnesium carbonate, magnesium trisilicate या कैल्शियम कार्बोनेट आदि अवयवों से मिलकर बने होते हैं। इसका उपयोग औषधि के रूप में पेट में बने ज़्यादा एसिड को कम करने से, बनने से रोकने में किया जाता है। अगला प्रश्न है कि स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग में लाया जाने वाला एक्वारेजिया किसको मिलाकर बनाया जाता है? तो दोस्तों अम्लराज या एक्वारेजिया को नाइट्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के मिश्रण से बनाया जाता है। तो सही है नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। और आपके लिए एक प्रश्न है कि किस अनुपात में इनको मिलाया जाता है, यानी नाइट्रिक अम्ल और जो है, अ, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को किस अनुपात में मिक्स करके अम्लराज बनाया जाता है, आपके लिए प्रश्न है। अगला प्रश्न है पीएच एक मूल्यांक है जो क्या दर्शाता है? तो सही उत्तर है दोस्तों पीएच मान एक संख्या होती है जिससे पदार्थों की अम्लीयता और क्षारीयता से व्यक्त किया जाता है। जी इसका मान जीरो से चौदह के बीच होता है। तो सही उत्तर है पीएच मान जो है ये किसी घोल के अम्लीय या क्षारीय होने का सूचकांक है। अगला प्रश्न है ओजोन छिद्र, ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक कहाँ पर है? तो सही उत्तर है ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक अंटार्कटिका के ऊपर है। अगला प्रश्न देखते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट वह प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है? तो दोस्तों ग्रीन हाउस इफेक्ट वह प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें उस ग्रह या उपग्रह के तापमान में अपेक्षाकृत उसको अधिक बनाने में मदद करती हैं। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, जिसमें वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा इंफ्रारेड विकिरण को शोषित कर लिए जाने से वायुमंडल का तापमान बढ़ता है, जिसको ग्रीन हाउस इफेक्ट कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? धान का खेत, वन, घास का मैदान या झील? तो सही उत्तर है धान का खेत कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, कौन सा एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? एस्टेटाइन, फ्रेंसियम, ट्रिट्रियम या जर्कोनियम? तो सही उत्तर है दोस्तों जर्कोनियम। जर्कोनियम रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है, जबकि एस्टेटाइन, फ्रेंसियम और ट्रिट्रियम ये आपके दोस्तों रेडियो एक्टिव तत्वों की श्रेणी में है। अगला प्रश्न है, माउस क्या है? तो आपको बताना है मेमोरी है, सीपीयू है, इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है। तो सही उत्तर है माउस एक इनपुट डिवाइस होता है और इनपुट डिवाइस का प्रयोग कंप्यूटर यानी सीपीयू को सूचना प्रदान करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो सही उत्तर है विजय भाटकर। दोस्तों विजय भाटकर को भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? Alexander Fleming. Alexander Fleming दोस्तों पेनिसिलिन एंटीबायोटिक के आविष्कारक माने जाते हैं और इसकी खोज 1928 में स्कॉटिश वैज्ञानिक और नोबेल पुरस्कार विजेता अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। अगला प्रश्न है, हृदय में कितने कक्षक या कक्ष होते हैं? तो सही उत्तर है दोस्तों, मानव हृदय में जो कक्ष हैं वो चार प्रमुख कक्षक होते हैं। सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाइड्रोफोबिया किसके द्वारा होता है? जीवाणु, फफूंदी, विषाणु या प्रोटोजोआ? तो दोस्तों पानी से डरने की प्रक्रिया को हाइड्रोफोबिया कहा जाता है और इसके नदी, झील, समुद्र के पास जाने से, तैरने से घबराता है। हाइड्रोफोबिया जो है रेबीज का पुराना नाम भी है। रेबीज का विषाणु केंद्रीय जो है नाड़ी तंत्र को प्रभावित करता है, तो हाइड्रोफोबिया जो है ये विषाणु के द्वारा उत्पन्न होने वाला रोग है। अगला प्रश्न है, डीपीटी का टीका निम्नलिखित में से किससे सुरक्षा के लिए लगाया जाता है? तो यह है डिप्थीरिया, कुकुर खांसी और टिटनेस। डिप्थीरिया, कुकुर खांसी और टिटनेस, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। डीपीटी का टीका इसी से बचाव के लिए लगाया जाता है। अगला प्रश्न है, गेहूं पर पाए जाने वाले दो प्रमुख कवक रोग कौन से हैं? तो दोस्तों गेहूं की फसल पर दो प्रमुख कवक रोग काला किट और स्मट हैं। काला किट और स्मट दोस्तों ये गेहूं के पर पाए जाने वाले दो प्रमुख कवक रोग हैं। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, कृत्रिम रेशा का निम्नलिखित नाम क्या है? तो दोस्तों कृत्रिम रेशम आप जानते हैं कि एक सिंथेटिक फाइबर होता है जिसको रेयान के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक और अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण विज्ञान का प्रैक्टिस सेट, जिसमें हमने विज्ञान के 50 प्रश्नों को सॉल्व किया है। ये आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।